Hello students, I am Alka Verma, Assistant Professor, Bharati College of Pharmacy, Durg. Next हमको आज के वीडियो में क्या पढ़ना है, अ, हमने पढ़ा हुआ था POLYNUCLEAR HYDROCARBON का। हमने जितने भी फ्यूज सिस्टम होते हैं, फ्यूज सिस्टम से जो जुड़े होते हैं कंपाउंड, जैसे कि फिनेंथ्रीन, नेप्थेलिन, एंथ्रासीन, वो सब हमने कवर कर लिया है। अब हमको पढ़ना है Diphenyl Methane. ठीक है, Diphenyl Methane मतलब ये आइसोलेटेड सिस्टम है, है ना। देख रहे हो, हमने अभी तक पढ़ा था उसमें बेंजीन रिंग अपने ये शेयर, शेयर करके फ्यूज सिस्टम से जुड़े हुए थे। अभी ये क्या है, आइसोलेटेड सिस्टम में, मतलब इनको एक कंपाउंड है सी एच टू बीच में जो इन दोनों को जोड़कर रखा है, है ना। तो हमारा Diphenyl Methane है, सिलेबस में जो दो टॉपिक दिया हुआ है Diphenyl Methane और Triphenyl Methane, यही दोनों हम कवर करेंगे। Diphenyl Methane जो है ये हमारा स्ट्रक्चर है इसका, और अगर हम नंबरिंग इसका करें, करेंगे तो कैसे करेंगे, 1 2 3 4 5 6, और इसी को हम बात करें यहाँ से तो 1 dash 2 dash 3 dash 4 dash 5 dash 6 dash. ठीक है, क्योंकि ये आइसोलेटेड सिस्टम है, अलग अलग जुड़े हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमको क्या देखना है इसका सिंथेसिस, या हम लोग इसको बोलते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो इसमें फर्स्ट आप लोगों का दिया हुआ है Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction generally हम देखते हैं ए एल सी एल थ्री के प्रेजेंस में होने वाला रिएक्शन। फर्स्ट क्या बोल रहा है इसमें, dimethyl methane is prepared by Friedel Craft condensation between benzyl chloride and benzene. ठीक है, तो बेंजाइल क्लोराइड सबको पता है, benzene ring C H two C L, इसके साथ हम बेंजीन का रिएक्शन कराते हैं अगर ए एल सी एल थ्री के प्रेजेंस में, तो हमको क्या मिल जाता है, Diphenyl Methane. ये हमारा जो कंपाउंड फॉर्म होगा ये है हमारा Diphenyl Methane. ये हो गया इसका first reaction method of preparation के लिए। सेकेंड हम बात करते हैं फ्रॉम बेंजीन। अगर आपको बेंजीन से इसका सिंथेसिस करना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Diphenyl methane is also prepared from 2 moles of benzene and dichloromethane in the presence of aluminium chloride, that is called Friedel Craft condensation. मतलब ये रिएक्शन भी फ्रीडल क्राफ्ट कंडेंसेशन का है। डिफरेंस इसमें क्या आ गया आप लोग देख रहे हो, इसमें बेंजीन के 2 मॉलिक्यूल्स है, 2 मोल्स ऑफ बेंजीन हम लेते हैं जिसका हम रिएक्शन कराते हैं। तो बेंजीन ले लिया हमने 2 मोल्स और ले लिया डाइक्लोरोमेथेन। ठीक है, इसका नाम है डाइक्लोरोमेथेन। इसको फिर से हमने ए एल सी एल थ्री के प्रेजेंस में जब हमने रिएक्शन कराया तो हमको क्या मिल गया, Diphenyl Methane. ये है इसका सेकेंड मेथड ऑफ प्रिपरेशन का रिएक्शन। नेक्स्ट है हमारा फ्रॉम बेंजोफिनोन। ठीक है, बेंजोफिनोन से अगर हम इसका सिंथेसिस करना चाहते हो तो क्या बोल रहा है, Diphenyl methane is prepared from benzophenone which is reduced in the presence of red hot phosphorus and hydroiodic acid. मतलब हम लोग चाहें तो ये यहाँ तक इसका रिएक्शन कराएंगे और फिर क्या होगा, रिएक्शन में ये रिड्यूस्ड हो जाएगा, मतलब इसका रिडक्शन हो जाएगा विथ रेड हॉट फॉस्फोरस या फिर हाइड्रोआयोडिक एसिड के साथ। तो इसका रिएक्शन हम लोग देखते हैं।
ये देखिए, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये इसका रिएक्शन है, ये है हमारा बेंजोफिनोन, ठीक है। बेंजोफिनोन के साथ हमने क्या लिया, रेडियो, रेडियो रिडक्शन के लिए हमने ले लिया है फॉस्फोरस, रेड हॉट फॉस्फोरस और या फिर हाइड्रोआयोडिक एसिड। इसको हमने क्या किया, हीट किया, हीट किया बेंजोफिनोन के साथ, तो हमको क्या मिल गया, Diphenyl Methane. नेक्स्ट है आप लोगों का ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अगर आपको ये रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएक्शन के साथ अगर उसका सिंथेसिस करना है तो क्या करना पड़ेगा हमको, आप लोग सब जानते हैं आर एम जी एक्स, ये क्या है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। इसका रिएक्शन कराने के लिए हमको आर एम जी एक्स को लेना पड़ेगा। तो आर की जगह सिंपल सी बात है, अगर हमको प्रिपरेशन करने के लिए एरिल कंपाउंड्स चाहिए, एरिल और एक होता है एलिफेटिक और एक होता है एरोमेटिक, है ना। अगर हमको एलिमे-, एलिफेटिक का सिंथेसिस करना है तो हम क्या करेंगे, आर की जगह कोई एलिफेटिक ग्रुप ले लेंगे। अगर हमको एरोमेटिक ग्रुप चाहिए तो हमको ये एरोमेटिक ग्रुप ले लेंगे, तो ये हो जाएगा एरोमेटिक ग्रुप्स एम जी और एक्स। तो diphenyl methane is prepared by Grignard reagents, ठीक है, जिसमें हमको ये हमने ले लिया हमारा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ हम रिएक्शन करा देंगे बेंजाइल क्लोराइड। बेंजाइल क्लोराइड आप लोग फर्स्ट रिएक्शन में भी देखे थे, बेंजीन के साथ C H two C L, इसी को हम बोलते हैं बेंजाइल क्लोराइड। ये हो गया हमारा आर की जगह कोई एरिल ग्रुप, एरिल ग्रुप हमने ले लिया बेंजीन, बेंजीन के साथ एम जी और फिर ये एक्स की जगह हमने ले लिया हेलोजेंस ब्रोमीन, ठीक है। इसका रिएक्शन कराएंगे हम फॉस्फोरस और हाइड्रोआयोडिक एसिड के प्रेजेंस में, तो हमको मिल जाएगा Diphenyl Methane और साथ ही साथ हमको बगल में हमारा अलग हो जाएगा M G B R C L जो है वो अलग हो जाता है। तो ये हमारा फाइव मेथड ऑफ प्रिपरेशन है Diphenyl Methane के लिए। नेक्स्ट हम, हम बात करते हैं केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन मतलब अगर हम डाईमिथाइल Diphenyl Methane का रिएक्शन अगर हम कराएंगे तो कैसा होगा। तो फर्स्ट हम लोग देख रहे हैं सबसे common chemical reaction nitration. Nitration के लिए हमने क्या ले लिया है, diphenyl methane in the presence of, हम लोग सब जानते हैं कि कभी भी नाइट्रेशन कराते समय हमको क्या चाहिए, सबसे पहले हमको चाहिए एच एन ओ थ्री और एच एन ओ थ्री के साथ हमको H two S O four भी चाहिए। तो हमने ले लिया Diphenyl Methane और उसको रिएक्ट कराया एच एन ओ थ्री और H two S O four के प्रेजेंस में। तो हमारा फर्स्ट कंपाउंड क्या फॉर्म हो जाएगा, ये फॉर्म हो जाएगा हमारा one phenyl one from one one benzyl four nitrobenzene, ठीक है, one benzyl four nitrobenzene, four position पे नाइट्रो ग्रुप हमारा जो है वो जुड़ जाता है। अब ये रिएक्शन आगे रुकता नहीं है, ये रिएक्शन एक बार और अगर आप इसका नाइट्रेशन कराते हो तो फर्स्ट नाइट्रेशन में क्या हुआ, ये यहाँ पे फर्स्ट नाइट्रेशन में एक तरफ नाइट्रो ग्रुप जुड़ा हुआ है, अगर हम इसका एक बार और नाइट्रेशन कराते हैं तो एक तरफ और नाइट्रो ग्रुप जुड़ जाएगा और इसका नाम हो जाएगा बिस फोर नाइट्रोफिनाइल मीथेन। तो ये हमारा है नाइट्रेशन रिएक्शन।
नेक्स्ट अब हमको क्या देखना है, नाइट्रेशन रिएक्शन के बाद हेलोजिनेशन। ठीक है, तो देखते हैं हेलोजिनेशन रिएक्शन क्या होता है। हेलोजिनेशन रिएक्शन फिना diphenyl methane in the presence of bromine and UV light, है ना, हमको हेलोजन से ट्रीट कराना है। तो Diphenyl Methane को अगर हम ब्रोमीन और यूवी लाइट के साथ रिएक्शन कराते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, डाई मिथाइल ब्रोमाइड। ठीक है, तो देख लीजिए ये आप लोगों का Diphenyl Methane जिसको हमने यूवी लाइट ले लिया और साथ में ब्रोमीन, इसके साथ जब रिएक्ट कराया तो हमको क्या मिल गया है, डाईफिनाइल मिथाइल ब्रोमाइड और एच बी आर जो ब्रोमीन के मॉलिक्यूल्स हैं वो एच, एक एच के साथ बाहर हो जाते हैं। नेक्स्ट आ जाएगा ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में हमको Diphenyl Methane का ऑक्सीडेशन कराना होगा और ऑक्सीडेशन कराने के लिए हमको क्या चाहिए, K two C R two O seven और H two S O four. तो ऑक्सीडेशन अगर हम करा रहे हैं यहाँ पे देखो तो क्या बन जाएगा, बेंजोफिनोन। ठीक है, तो diphenyl methane is oxidation in the presence of potassium dichromate and sulphuric acid H two S O four और ऑक्सीडेशन कराते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, बेंजोफिनोन। नेक्स्ट है साइक्लाइजेशन। साइक्लाइजेशन में when diphenyl methane is heated it gives nine H furan. ठीक है, ये जो रिंग है ये फ्यूरेन का रिंग कहलाता है। तो हम इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं तो हमको मिल जाता है, यहाँ पे एक हीट का हम साइन लगा देते हैं, ये से हम हीट करते हैं, हीट करते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, नाइन एच फ्यूरेन। फिर इसके आ जाता है physical property, it is a colourless oil, melting point twenty two twenty four degree Celsius, boiling point इसका बोल रहा है two sixty four degree Celsius, molecular formula है इसका सी थर्टीन एच ट्वेल्व। ठीक है, उसके बाद हमको क्या पढ़ना है, इसका यूज। यूज इसका क्या बोल रहा है, it is used in the synthesis of methylene diphenyl diisocyanate, इसके सिंथेसिस में यूज होता है। और वैसे ही इस ये यूज़ होता है manufacturing of dyes in the industrial preparation, किसी भी इंडस्ट्री में डाई के प्रिपरेशन में, डाई के मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ हो जाता है। नेक्स्ट अब आप लोगों का है Triphenyl Methane, है ना, इसमें हमको दिख रहा है तीन फिनाइल के रिंग जुड़े हुए हैं। ट्राईफिनाइल मेथेन्स के लिए कंपाउंड्स क्या है, इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं हम लोग। ये स्ट्रक्चर है Triphenyl Methane का, Triphenyl Methane क्या है इसका structure, method of preparation. First है आप लोगों का, जैसे उसका करते थे Friedel Craft reaction. Friedel Craft reactions के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बेंजीन के साथ, बेंजीन के टू मॉलिक्यूल्स बेंजाइन क्लोराइड के साथ रिएक्ट करेंगे एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड के प्रेजेंस में, तो हमको क्या बना लेंगे, Triphenyl Methane. जैसे देख रहे हो आप लोग ये रिएक्शन, और अगर हम रिंग के साथ देखना चाहें तो वो ये रिएक्शन, दोनों रिएक्शन सेम है। ठीक है, फिर क्या बोल रहा है, the condensation between benzene and chloroform. अगर आप बेंजीन और क्लोरोफॉर्म का कंडेंसेशन कराते हो तो भी आपको मिल जाएगा Triphenyl Methane. ये आप लोगों का सेकेंड रिएक्शन।
नेक्स्ट क्या है, the condensation between benzaldehyde and benzene also give phenyl triphenyl methane. अगर आप बेंजल्डिहाइड का कंडेंसेशन कराते हो बेंजीन के साथ Z N C L two के प्रेजेंस में, तो हमको क्या मिल जाता है, Triphenyl Methane फिर से हमको मिल जाएगा। ये है इसका तीन types of method of preparation. इसके बाद हम देखते हैं physical property. It is a colourless solid, melting point 92 to 94 degree Celsius, boiling point बोल रहा है इसका three nine, three fifty nine degree Celsius. Uses क्या है इसके, triphenyl methane is a tri trialkylmethanes, um, compounds used in the backbone of synthetic dyes. जितने भी सिंथेटिक डाइज होते हैं उसके बैकबोन की तरह ये काम करता है, उसकी सिंथेसिस में ये यूज़ होता है। फिर क्या बोल रहा है, triphenyl methane is also used to inhibit the three methyl chloride include in neoplastic transformations. Neoplastic क्या होता है, नियोप्लास्टिक का मतलब होता है एक एंटी कैंसर ड्रग। तो नियोप्लास्टिक ड्रग मतलब इसके ट्रांसफॉर्मेशन में जितने भी एंटी कैंसर ड्रग के ट्रांसफॉर्मेशन में या उसके, अ, ड्रग के प्रिपरेशंस में हम लोग यूज़ करते हैं Triphenyl Methane का। तो यहाँ आप लोगों का ख़त्म होता है यूनिट, अ, यूनिट 4 ख़त्म हो रहा है POLYNUCLEAR HYDROCARBONS। <clears throat> एक टॉपिक शायद छूट गया है डेरिवेटिव्स ऑफ नेप्थलीन, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं। तो यहाँ आप लोगों का जितने भी कंपाउंड्स बच गए थे, जो हम लोगों के आइसोलेटेड सिस्टम के कंपाउंड्स हो, दो थे, डाईफिनाइल और triphenyl, diphenyl methane and triphenyl methanes, दोनों टॉपिक्स मैंने कवर कर दिए हैं। एक टॉपिक जो छूट गया है डेरिवेटिव्स ऑफ नेप्थलीन्स, उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं। Okay, thank you.